नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। ये आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ यूपी का ऑफिशियल पेज है, जिसके द्वारा एक ट्वीट किया गया है, एक पोस्ट किया गया है, जिसमें लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश जो सरकार है उसमें न्याय पंचायतों के स्तर पर वर्ल्ड क्लास स्कूल बनाने की योजना तैयार की है और स्कूलों में ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा उपलब्ध होगी। देख सकते हैं नीचे दिया भी हुआ है, न्याय पंचायत स्तर पर बारहवीं तक बनेंगे वर्ल्ड क्लास स्कूल। पूरी खबर पहले पढ़ेंगे फिर बात करेंगे। तो आ, हर जिले में न्याय पंचायत के अंतर्गत 10 से 12 गांव आते हैं। प्रदेश सरकार ने न्याय पंचायतों के स्तर पर वर्ल्ड क्लास स्कूल बनाने की योजना तैयार की है। बारहवीं तक बनने वाले स्कूलों में ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा होगी। वर्तमान में हर गांव में एक स्कूल तो है, लेकिन उनकी स्थितियों में सुधार नहीं हो रहा है। इसी के चलते न्याय पंचायत स्तर पर बेहतर स्कूल की योजना तैयार की जा रही है। यह बात मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह ने गुरुवार को the Economic Times planning department और उदयती फाउंडेशन की तरफ से आयोजित सेमिनार में कही। गोमती नगर स्थित होटल में आयोजित सेमिनार माफ करिएगा fostering women inclusive growth in UP में महिलाओं के सशक्तिकरण पर चर्चा थी। प्लानिंग डिपार्टमेंट के प्रमुख सचिव आलोक कुमार, सीएम के सलाहकार Avnish Awasthi, training and employment की निदेशक नेहा प्रकाश, लेबर डिपार्टमेंट के प्रमुख सचिव अनिल कुमार, उदयती फाउंडेशन के सीईओ पूजा शर्मा गोयल समेत विभिन्न संस्थाओं के पदाधिकारी भी विशेष तौर पर वहां पर मौजूद रहे। अब आप देख सकते हैं, इस पूरी बात को पढ़ने के बाद अच्छा लगा कि न्याय पंचायत स्तर पर बारहवीं तक के वर्ल्ड क्लास स्कूल बने। हम सब चाहते हैं कि पूरे प्रदेश में, पूरे देश में जो शिक्षा व्यवस्था है उनको सुधारा जाए। लेकिन देखिए समस्या कहाँ आती है। समस्या एक सेंटेंस में है कि हर गांव में स्कूल है और वहाँ व्यवस्थाएं सही नहीं हो पा रही हैं। क्या कभी किसी अधिकारी ने ज़मीन पर जाकर ये देखने का प्रयास किया कि व्यवस्थाएं क्यों नहीं सुधर पा रही? क्या वाकई में समस्या है? क्या वाकई में शिक्षक नाकारा हैं, या फिर कोई तीसरा ही कारण है जिसकी वजह से समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं? जब आप ज़मीन पे उतरेंगे तब आपको पता चलेगा कि कागज़ पे कार्रवाई करना, एसी में बैठकर आप बड़े-बड़े स्टेटमेंट देना और ज़मीन पे काम करने में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। अब आप एक छोटी सी बात समझिए, जिन विद्यालयों में एमडीएम हेडमास्टर ना बनवा कर प्रधान बनवाते हैं, और जिस दिन दूध या फल का दिन होता है और दूध और फल नहीं आता, क्या किसी अधिकारी के पास दम है कि वो है, प्रधान पर उंगली उठाकर उस पर कार्रवाई कर सके? लेकिन अगर एक दिन भी हेडमास्टर के द्वारा ये गलती हो जाए तो उसके ऊपर तमाम प्रकार की जो सरकारी तंत्र हैं वो लगा दिए जाएँगे। तो व्यवस्था कहाँ से बिगड़ गई? व्यवस्था बिगड़ी प्रधान के स्तर से। लेकिन दोषी कौन है? स्पष्टीकरण कौन देगा? शिक्षक देगा, हेडमास्टर देगा। एक विद्यालय में सफाई कर्मी नहीं आता है, गंदगी पड़ी रहती है, दोषी कौन है? दोषी है सफाई कर्मी, लेकिन स्पष्टीकरण कौन देगा? हेडमास्टर, शिक्षक। एक स्कूल में बिल्डिंग चू रही है, बिल्डिंग किसने बनवाई थी? उस वक्त के आ, आपके जो है हेडमास्टर प्लस आपके ग्राम प्रधान। गलती किसकी? प्रधान की। क्योंकि देखिए आप ये जानते हैं कि प्रधान और हेडमास्टर के बीच जब कोई चीज़ आती है तो उसमें हेडमास्टर की कोई दम नहीं रह जाती, वो सारा काम प्रधान ही करवाते हैं। बिल्डिंग चू रही है, अगर मान लेते हैं कोई अनहोनी हो जाती है, किसी को चोट लग जाती है, गलती किसकी थी? उस वक्त के प्रधान पर, लेकिन स्पष्टीकरण कौन देगा? शिक्षक देगा। भौतिक समस्याओं की बात सिर्फ यहाँ की जा रही है, यहाँ ये समस्याएँ नहीं हैं कि शिक्षण कार्य करते हैं, उसके बाद डीबीटी करते हैं, उसके बाद सर्वेक्षण करते हैं, फीडिंग करते हैं, इसकी बात ही सिर्फ भौतिक बात अगर कर लें, विद्यालयों की समस्याओं को समझिए सर। देखिए ज़मीन पर आप आइए ना, ऊपर आपको लगेगा कि भाई इतनी तो व्यवस्थाएँ की जा रही हैं, फिर भी क्यों नहीं हो रहा है। जो चीज़ें प्रधान के अंतर्गत आ रही हैं, साफ साफ प्रधान खुद करते हैं, उसमें शिक्षकों का कोई मतलब नहीं जाता। लेकिन जहाँ पर शिक्षक स्वयं अगर अपने आप कार्य कर रहे हैं वहाँ गड़बड़ है, वहाँ पर शिक्षक दोषी है, उसको दोषी है तो उसको दंड दीजिए। लेकिन ऐसे विद्यालय जहाँ पर वो दोषी नहीं है फिर भी उस पर ही दोष निकाला जाएगा। बिजली का बिल, अगर बिजली का बिल नहीं भरा जा रहा विभाग द्वारा, कौन काटेगा बिजली का कनेक्शन? बिजली विभाग। गलती किसकी? किसी की भी हो, स्पष्टीकरण शिक्षक देंगे। सर अगर आप, मैडम अगर आप एक विद्यालय में एक हफ्ते काम करके देखिए, समस्याएँ अपने आप समझ में आएँगी, समस्याएँ समस्यात्मक लगने लग जाएँगी। लेकिन जब दूर से हम किसी को देखते हैं तो हमको नहीं पता होता कि उसकी चप्पल कितनी फटी है और वो कितना काट रही है। दूर से दूसरे की चप्पल अच्छी लगती है, आप पहन के देखिए समझ में आएगा कि उसकी फिटिंग उतनी भी अच्छी नहीं है। बहुत अच्छी बात है कि न्याय पंचायत स्तर पर विद्यालय बनाए जाएं, लेकिन जो ये छोटे-छोटे हर गांव में विद्यालय हैं, क्या ये बंद कर दिए जाएंगे? तो जो एक नियम बनाया गया था कि एक किलोमीटर पर प्राथमिक और दो ढाई किलोमीटर पर एक जूनियर, उसका क्या होगा? जो बच्चे अपने गांव के विद्यालय में पढ़ने नहीं आते, क्या वो इतनी दूर दूर पढ़ने के लिए जाएंगे? ऐसे बहुत से सवाल हैं जिन पर जवाब चाहिए होगा, क्योंकि नीति बनाना और फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन में बहुत अंतर है। ऐसे ही एक बार ऑलरेडी आ चुका है कि उन विद्यालयों को ढूंढिए जहाँ पर एरिया बहुत ज़्यादा है, उनको भी इंटर कॉलेज में कन्वर्ट कर दीजिए। पर वो योजना आई गई चली गई, शायद इसी तरीके से ये आए योजना आएगा या चली जाए, लेकिन अगर आए तो इस प्रकार से आए कि सभी समस्याओं के समाधान के साथ आए। ऐसा ना हो कि फिर कुछ नया हो जाए और बाद में जवाब सिर्फ शिक्षकों को ही देना पड़ जाए। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।